Well, why can't they come here?
Or you can leave. She
Pray, gentlemen.
दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। और आपने जो handmaid टेल की सीरीज़ को इतना ज़्यादा प्यार दिया है तो उसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। तो इस नए साल के साथ ही मैं अपना एक और चैनल चालू करने वाला हूँ, जिसका नाम है हॉरर सीरीज़। वहाँ पर मैं सारी वेब सीरीज़ को एक्सप्लेन करूँगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप उसे भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि handmaid टेल के सीजन फोर का पहला और दूसरा एपिसोड इस वाले चैनल पर होगा और बाकी के एपिसोड मैं इसे अगले चैनल पर डाल दूंगा, तो आप बाकी के एपिसोड वहाँ पर देख सकते हैं। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और अगर आप मेरे द्वारा किसी और मूवी के एक्सप्लेनेशन को चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके बता सकते हैं। मैं आपको मैसेज को ज़रूर देखूंगा और उसे जल्दी से जल्दी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो अब आइए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और चलते हैं हमारे एक्सप्लेनेशन की ओर। दोस्तों, handmaid टेल के सीजन फोर में handmaid टेल की लाइफ कैसी होगी, बच्चों को Gilead से बाहर निकालने के इस कदम की वजह से जून के साथ बाकी handmaid को भी क्या सज़ा मिलेगी, फ्रेड और सेरेना के लिए canada की गवर्नमेंट क्या फैसला लेगी, यही हमें आज की कहानी में पता चलेगा।
Warning, welcome to horrorland. अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना।
दोस्तों, सीजन फोर के एपिसोड वन की शुरुआत होती है जून से। बाकी की handmaid पास के एक अबेंडन घर में लेकर जाती है और वहाँ पर सभी handmaid जून के जख्म के ब्लड को रोकने की कोशिश कर रही थी। जून बहुत ही ज़्यादा दर्द में थी, लेकिन फिर भी वो बाकी की handmaid से ये कह रही थी कि उनको यहाँ से दूर वेस्ट की तरफ जाना चाहिए, नहीं तो आर्मी उनको पकड़ लेगी। जून के ब्लड को रोकने के लिए हेना एक लोहे को गर्म करके जून के जख्म पर लगा देती है ताकि जून का और खून नहीं बहे और उसकी मौत ना हो। लेकिन इसमें जून को बहुत ही ज़्यादा दर्द होने वाला था। फिर कुछ देर के बाद में सभी handmaid एक ट्रक में छुपकर दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जा रही थी और रास्ते में आर्मी उस ट्रक को चेक भी करते हैं, लेकिन वे सभी ट्रक के नीचे के कंपार्टमेंट में छुपे थे, तो इसीलिए आर्मी उन लोगों को नहीं देख पाती है। इधर दूसरी तरफ canada में मार्क से सेरेना और फ्रेड को पता चलता है कि Gilead से एक प्लेन canada आई है जिनमें कुछ हैंडमेड्स और बच्चे हैं और इस प्लान को handmaid जून ने अंजाम दिया था। इस प्लान में जून शामिल थी। ये सुनकर फ्रेड और सेरेना बहुत ही शॉक्ड थे, लेकिन कहीं ना कहीं सेरेना जून के इस कदम से बहुत खुश थी। Gilead से निकलने के बाद में उन बच्चों को अच्छा फ्यूचर नसीब होगा और फ्रेड बच्चों को फिर से Gilead में उनके पेरेंट्स के पास में भेजने को कहता है, लेकिन मार्क के मुताबिक अब तो बच्चों को उनके असली पेरेंट के पास ही भेजा जाएगा। जून ने प्लान तो 56 बच्चों को निकालने का किया था, लेकिन किस्मत से और भी कई ज़्यादा बच्चों को जून वहां से निकाल पाई। अब इस तरफ Gilead में हैंडमेड्स को जंगल से दूर एक घर दिखाई देता है। जून बहुत ही ज़्यादा जख्मी थी, लेकिन फिर भी बाकी की handmaid को किसी भी खतरे का सामना नहीं करना पड़े, इसलिए जून खुद उस घर की तरफ आगे जाती है। जून को देखकर उस घर का गार्ड डेविड उसकी मदद के लिए आता है और उस घर में कोई खतरा नहीं था, इसीलिए जून बाकी handmaid को इशारा करके घर की तरफ बुला लेती है। लेकिन जून बहुत ही ज़्यादा जख्मी थी, तो इसलिए वो वहाँ पर जाकर बेहोश हो जाती है। जून को फिर घर के अंदर लाया जाता है, जहाँ पर उस घर की मालकिन एस्टर भी जून की मदद करती है। एस्टर एक टीनेज लड़की थी और जून के काम से वो बहुत खुश थी। यहाँ तक कि वो जून से कहती भी है कि उसे भी ऐसे सपने आते हैं कि वो जून के साथ में मिलकर लोगों को मार रही है। एस्टर की ऐसी बातें बाकी handmaid को बहुत अजीब लगती है। फिर दूसरी तरफ एरिका से Gilead की अथॉरिटीज पूछताछ कर रही थी, क्योंकि सभी handmaid की जिम्मेदारी एरिका पर थी, लेकिन फिर भी उन handmaid ने कैसे इतने बड़े प्लान को अंजाम दिया और इस प्लान का जरा भी एरिका को पता नहीं चला। इस वजह से एरिका को बहुत ही ज़्यादा मारा और पीटा जा रहा था। अथॉरिटीज के मुताबिक एरिका ने अब तक बहुत सारी handmaid को ट्रेन किया था और एरिका के अच्छे काम को देखते हुए उसे और कोई सज़ा नहीं दी जाती है। लेकिन एरिका जून से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा थी, तो इसलिए वो अथॉरिटीज से कहती है कि जून को जल्दी से पकड़कर उसके पास में लाया जाए, क्योंकि वही जून को सज़ा देगी। अब ऐसे ही 19 दिन बीत जाते हैं और जून अभी काफ़ी ठीक हो चुकी थी। उन सभी handmaid को अभी भी आर्मी ढूंढ रही थी और वे सब जिस जगह में रह रहे थे वो घर कमांडर कीस का था। कमांडर कीस को बातें याद नहीं रहती थी और जून और बाकी की handmaid कमांडर कीस के फार्म और उनके घर में ही अब काम करने लगे थे। लेकिन उन लोगों को वहां से भी बाहर निकलना था। मोनी से जून को फार्म के पास एक हाईवे के बारे में पता चल जाता है और जून फिर एस्टर से मिलती है। एस्टर जून को ठीक देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश थी और जून को एस्टर के लिए बहुत बुरा लग रहा था। एस्टर बस 15 साल की उम्र में ही किसी की वाइफ थी और एस्टर की बातों से ऐसा लग रहा था कि वो जून के प्लान का पार्ट बनना चाहती थी, पर जून एस्टर को इन सब में घुसने से मना कर देती है, जिस वजह से एस्टर जून से नाराज हो जाती है। अब हम मिस्टर लॉरेंस को देखते हैं, जिसे जेल में रखा गया था, और निक मिस्टर लॉरेंस के पास आता है। निक की बातों से हम ये समझ पाते हैं कि मिस्टर लॉरेंस को अथॉरिटीज की तरफ से सजा का फैसला सुनाया गया है, क्योंकि मिस्टर लॉरेंस के घर पर ही जून ने ये सारा प्लान किया था। मिस्टर लॉरेंस निक को बताते हैं कि ये प्लान शुरुआत से ही जून का था और वही बच्चों को एक आज़ाद लाइफ देना चाहती थी। इसे सुनकर निक वहां से चला जाता है। फिर इधर फार्म में हेना एक पिग को बहुत प्यार करती है, लेकिन खाने के लिए उस पिग को ही मार दिया जाता है। फिर रात को उसे पिग का मीट बनाया जाता है और हेना के अलावा सभी उस मीट को खाते हैं। तब एस्टर फोर्स करती है हेना को उस पिग का मीट खाने के लिए। हेना मीट को जैसे मुंह में डालती है तभी उसे उल्टी होने लगती है और तब जून के सामने खुद को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए एस्टर हेना के मुंह को बंद कर देती है।
ताकि वो उल्टी न कर पाए। और तब जून गुस्से में एस्टर को रोकती है और एस्टर वहां से चली जाती है। जून फिर एस्टर के पीछे जाती है जहां पर एस्टर एक चाकू लेकर खड़ी थी और जून एस्टर को उन handmaid के साथ में कुछ भी गलत करने से मना करती है। उन सभी handmaid के साथ पहले ही बहुत कुछ बुरा हो चुका था और यहाँ पर हमें एस्टर की बातों से पता चलता है कि कमांडर कीस को बेबी चाहिए था, लेकिन उनसे बेबी नहीं हो सकता था। और तब एक बेबी पाने के लिए कमांडर कीज ने कई कमांडर, आर्मी और गार्ड से एस्टर का कई बार रेप करवाया था। यहाँ पर एस्टर का हर दिन रेप हो रहा था और एस्टर की बातें जानकर जून को बहुत ही बुरा लगता है। एस्टर जून की बेटी एलिजाबेथ से बस कुछ ही साल बड़ी थी और जून सोच लेती है कि वो एस्टर की मदद करेगी। जून फिर मोनी से मिलने जाती है और मोनी को पता था कि इतने दिनों से एस्टर के साथ में इस घर में क्या क्या हुआ है, लेकिन फिर भी मोनी ने जून को कुछ नहीं बताया था। मोनी यहाँ पर जून को इस हालत में टेंशन नहीं देना चाहती थी। जून अब यहाँ से निकलना चाहती थी क्योंकि उन लोगों को अभी तक आज़ादी नहीं मिली थी, लेकिन मोनी के मुताबिक उन लोगों को जितनी आज़ादी मिलना थी वो उन्हें मिल चुकी है और वे सभी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश है। फिर घर के अंदर जाकर जून देखती है कि सभी handmaid हंस रही है और डांस भी कर रही है और सच में वे सभी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश थी। फिर इस तरफ मिस्टर लॉरेंस को आर्मी एक रूम में लेकर जाती है जहाँ पर निक था और निक ने मिस्टर लॉरेंस की मौत की सज़ा रोक दी थी। निक ने अथॉरिटी से ये रिक्वेस्ट की थी कि वो अगर मिस्टर लॉरेंस को सज़ा नहीं देंगे तो मिस्टर लॉरेंस Gilead के बिहाफ पर canada से बात कर सकते हैं और वो Gilead के बच्चों को वापस भेजने के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं और साथ ही वो handmaid को पकड़ाने में भी मदद कर सकते हैं। अब अगले दिन पोर्स नाम के एक गार्ड को एस्टर और बाकी की handmaid पकड़ कर लाते हैं क्योंकि उसने कमांडर कीस के घर पर उन सभी handmaid को देख लिया था और उसकी वजह से वे सभी पकड़े जा सकते थे। एस्टर से जून को पता लगता है कि पोर्स ने भी कई बार एस्टर का रेप किया था, तो इसलिए जून के कहने पर सभी handmaid एक रूम में पोर्स को बांध देते हैं। जून खुद ही एस्टर को चाकू देती है और कहती है कि रेपिस्ट की सज़ा हमेशा मौत की होती है और जून ये कहकर वहां से चली जाती है। वहां से आने के बाद में जून अपने बेड पर जाकर सो जाती है और कुछ टाइम के बाद में एस्टर खून से लथपथ हाथ में चाकू लेकर जून के पास में आती है और उसके पास में सो जाती है। और यहाँ पर हमें पता चल जाता है कि एस्टर ने अपने एक रेपिस्ट को मार डाला है और जून अब एस्टर को अपनी बेटे की तरह मान रही थी। सीजन फोर का एपिसोड वन यहीं पर खत्म होता है और यहाँ से शुरू होता है handmaid's tale season four का एपिसोड टू, जहाँ पर कुछ आर्मीज कमांडर कीस के घर पर भागी हुई handmaid के बारे में पूछताछ करने के लिए आए थे। जून सभी handmaid को पैनिक करने से मना करती है और सभी handmaid वहां पर छुपी हुई थी और जून छुपकर उन आर्मीज और कमांडर कीस की बातें सुन रही थी। एस्टर भी कमांडर कीस के साथ ही थी और कमांडर कीस को बातें याद नहीं रहती थी, तो एस्टर आर्मी के सामने बात को संभाल लेती है और आर्मी को झूठ कहती है कि उन लोगों ने उन handmaid को नहीं देखा था और तब वो आर्मी वहां से चली जाती है। अब आर्मी जब यहाँ तक आ चुके थे तो जून को यहाँ से निकलना ही होगा और बाकी handmaid यहाँ से दूसरी जगह नहीं जाना चाहती थी क्योंकि वे लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी लाइफ जी रही थी। यहाँ से निकलने के लिए जून ने डेविड को कनेक्शन ढूंढने के लिए कहा था और डेविड को किसी के बारे में पता था जो कि उनको यहाँ से बाहर निकल सकता था और वो उन्हें एक सेफ हाउस भी दिला सकता था। तो इसीलिए जून उस पर्सन से मिलने के लिए निकल जाती है। अब कहानी फिर से canada की तरफ आती है जहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जॉन जून के बारे में लोगों को बता रहा था। नीना भी यहाँ पर जून के बारे में मीडिया के लोगों को बताती है कि किस तरह जून ने इस प्लान को अंजाम दिया और वे सभी डर रहे थे, लेकिन जून की हिम्मत को देखकर उन लोगों ने भी जून का साथ दिया और आज जून की वजह से ही नीना भी Gilead से निकल पाई है। जून और मोरिया के साथ में कई लोग उन बच्चों की रियल फैमिली को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे और इधर Gilead में जून एक ट्रक में छुपकर प्रोस्टिट्यूट हाउस आती है और वहाँ पर कई सारे कमांडर्स एंजॉय करने के लिए आए हुए थे। वहाँ पर मार्था नाम की एक मेड ट्रक का डोर खोलकर पीछे के डोर से जून को घर के अंदर लेकर जाती है और घर के अंदर एक गार्डन में जून को डेजी नाम की एक प्रोस्टिट्यूट मिल जाती है। डेजी जून के काम से बहुत ही खुश थी कि उसने बच्चों को Gilead से निकालकर बाहर भेज दिया है, तो इसीलिए डेजी जून को सेफ हाउस का एड्रेस बता देती है। डेजी जून को जल्दी ही उस घर तक जाने को कहती है और जून को वहाँ की प्रोस्टिट्यूट की हालत देखकर बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। जून डेजी को भी वहाँ से चलने को कहती है, लेकिन डेजी ने बहुत पहले ही वहाँ से निकलने की उम्मीद छोड़ दी थी। लेकिन जून ने तो उन प्रोस्टिट्यूट के लिए भी कुछ अपने दिमाग में सोचकर रखा हुआ था। दूसरी तरफ canada में सेरेना का मेडिकल चेकअप हो रहा था और डॉक्टर सेरेना पर एड्स, ब्लड टेस्ट और उस पर कई सारे टेस्ट कर रहे थे। सेरेना की पूरी नेकेड बॉडी का भी फोटो लिया जाता है ताकि सेरेना के ऊपर फिजिकल एब्यूज का भी पता चल जाए। डॉक्टर सेरेना को कुछ सवाल भी पूछते हैं कि सेरेना की उंगली कैसे कटी, क्या फ्रेड उसे सेक्सुअली और फिजिकली एब्यूज करता था और क्या फ्रेड के handmaid और उसके अलावा किसी और औरत के साथ भी बिना प्रोटेक्शन के सेक्सुअल रिलेशनशिप हुआ था। सेरेना ये सभी सवालों का सही सही जवाब दे देती है, पर ये सब जवाब देते टाइम सेरेना को काफी ज्यादा तकलीफ महसूस हो रही थी। सीन कट होता है। मार्क ने यहाँ पर सेरेना के लिए एक लॉयर को हायर किया था और लॉयर के मुताबिक अगर सेरेना निकोल को वापस पाना चाहती है तो उसे खुद को विक्टिम साबित करना होगा और तब सेरेना पर फिजिकल एब्यूज करने की वजह से फ्रेड को सजा मिलेगी। विक्टिम होने की वजह से सेरेना को निकोल भी वापस मिल जाएगी और सेरेना निकोल को तो वापस पाना चाहती थी, पर वो फ्रेड को सजा मिलते हुए नहीं देखना चाहती थी। मार्क ये समझ नहीं पा रहा था कि फ्रेड की गलतियों को देखकर भी सेरेना फ्रेड को सजा मिलते हुए क्यों नहीं देख सकती थी और सेरेना के मुताबिक वो फ्रेड को Gilead के नए लॉ के पहले से जानती थी और लॉ के पहले फ्रेड बिल्कुल भी वैसा नहीं था। इस तरफ canada में मोरिया से मिलने उसकी पुरानी गर्लफ्रेंड सूची आती है और सूची वो तीनों के लिए एक ट्रिप पर जाने वाली थी और वो जाने से पहले मोरिया के साथ में डिनर करना चाहती थी और काम से फ्री होने के बाद में मोरिया सूजी से मिलने के लिए प्रॉमिस करती है। अभी यहाँ पर Gilead में प्रोस्टिट्यूट को निकालने के बारे में जून अपने handmaid दोस्तों को बताती है और सभी handmaid अब एक और खतरा नहीं उठाना चाहती थी। बाकी handmaid को अकेले ही यहाँ से निकलना था और अब तक प्रोस्टिट्यूट को Gilead से निकलने का जून का भी कोई प्लान नहीं था। जून फिर एस्टर को जाकर ही बताती है कि उनको कल यहाँ से निकलना होगा। एस्टर भी जून के साथ में जाना चाहती थी और अगर जून और बाकी सब पकड़ गए तो उनकी जान जा सकती थी। उसे एस्टर को मुसीबत में डालने का कोई भी इरादा नहीं था, लेकिन फिर भी एस्टर जून के साथ में वहां से जाने की जिद करने लगती है और तब जून भी एस्टर को वहां से निकालने के लिए मान गई थी। लेकिन एस्टर के इस तरह गायब होने पर कमांडर उनके लिए खतरा बन सकता था और तब जून को पता चलता है कि एस्टर कमांडर को नेचुरल हर्ब से स्लो पॉइजन दे रही थी, जो कि एस्टर ने अपने घर के फार्म में सीखा था। और जून तब एस्टर से उस स्लो पॉइजन को बनाने के बारे में जान लेती है। इस तरफ सेरेना फ्रेड से मिलने के लिए जाती है। सेरेना Gilead के सीक्रेट को canada की अथॉरिटीज को बताना चाहती थी ताकि वो अपनी बेटी निकोल को वापस पा सके। और तब फ्रेड सेरेना को कहता है कि निकोल उनकी बेटी नहीं है और ना ही फ्रेड निकोल का रियल फादर है। सेरेना ने यह सोचा था कि जब फ्रेड Gilead से बाहर निकलकर आ जाएगा तो वो पहले की तरह बदल जाएगा और फ्रेड के मुताबिक वो वैसा ही है जैसा कि Gilead ने उसे बनाया है और उसने जो सेरेना को फ्रीडम दी थी उसके लिए सेरेना ने उसके साथ ठीक नहीं किया था। फिर इस तरफ मोरिया Gilead से लाए गए जेम्स नाम के एक बच्चे से मिलने आई थी, जो कि अब अपनी रियल आंटी के साथ में था, लेकिन उसे तो अभी भी यही लग रहा था कि Gilead के पेरेंट ही उसके रियल पेरेंट है और उसकी फैमिली है और उसे अब वापस Gilead जाना था, उसे canada में नहीं रहना था। और मोरिया अब जून के इस फैमिली से नाराज थी क्योंकि जून ने बच्चों को Gilead से निकाल तो दिया था, पर यह नहीं सोचा था कि ऐसे बच्चों के दिमाग पर क्या असर पड़ेगा। कुछ बच्चे अब अपने रियल पेरेंट को लेकर कंफ्यूज हो रहे थे। मोरिया को भी निकोल की मां नहीं बनना था, पर वो जून के लिए निकोल की मां बन रही थी। जून ने मोरिया और ग्लेनवा दोनों को Gilead से निकालने में मदद की थी, लेकिन वो खुद ही अब तक वहां से नहीं निकल पाई थी। अब अगले दिन जून हैना को वहां से निकलने के लिए रेडी रहने को कहती है और खुद फिर से प्रोस्टिट्यूट हाउस चली जाती है। यहाँ पर canada में मोरिया जेम्स को नीना से मिलाती है और नीना जेम्स के लिए Gilead जैसा खाना बनाने वाली थी ताकि जेम्स को canada में भी अच्छा फील हो। Gilead के प्रोस्टिट्यूट हाउस में जून स्लो पॉइजन की एक बोतल डेजी को देती है ताकि वो यहाँ पर आए कमांडर्स को पिला पाए और उसके बाद यहाँ से निकलने में डेजी और बाकी प्रोस्टिट्यूट को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही इतने सालों में उन कमांडर ने उनके साथ में जो हैरेसमेंट किया था उसका भी बदला उनका पूरा हो जाएगा। डेजी को डर तो लग रहा था, पर जून की हिम्मत देने पर डेजी ये काम करने के लिए राजी हो जाती है और डेजी उस हर्ब को ड्रिंक के साथ में मिलाकर सभी कमांडर को पिला देती है और साथ ही उस प्रोस्टिट्यूट हाउस के मालकिन को भी वो स्लो पॉइजन पिला देती है। दूसरी तरफ canada में सेरेना की मेडिकल रिपोर्ट आ जाती है और उससे मार्क को पता लगता है कि वो प्रेग्नेंट है। यहाँ पर Gilead में फार्म वापस आने के बाद जून को भी बाहर कोई भी नजर नहीं आता है, जो बात जून और डेविड को भी अजीब लगती है। दोनों ही गाड़ी के बाहर आते हैं और घर की तरफ जाते हैं और कोई अचानक डेविड पर गोली चलाकर उसे मार डालता है। जून डेविड की गन उठाना चाहती थी, पर वो देखती है कि बहुत सारे लेजर गन उसके तरफ पॉइंट किए हुए थे और तभी निक उसके पास में आकर बाकी की handmaid के बारे में पूछता है। निक को देखकर जून बहुत ही ज़्यादा हैरान थी और फिर जून को आर्मी पकड़ लेती है और इसी के साथ में यहाँ पर ये एपिसोड भी खत्म होता है। दोस्तों, इन दो एपिसोड्स में हमने देखा कि जून की फाइट अब भी जारी थी, या तो एस्टर के लिए या तो प्रोस्टिट्यूट के लिए। जून किसी भी लड़की को Gilead जैसे देश में नहीं छोड़ना चाहती थी और यहाँ पर एक बहुत बड़ा खुलासा भी होता है कि सेरेना प्रेग्नेंट है। इधर जून ने बच्चों को Gilead से निकाल तो भेजा था, लेकिन अब भी बहुत से बच्चे थे जो कि Gilead के पेरेंट को ही उनके असली पेरेंट मानते थे और जून के इस फैसले की वजह से बहुत से बच्चे अपने रियल पेरेंट को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो गए थे। तो अब आने वाले एपिसोड में हमें ये देखना होगा कि निक ने जून के साथ में ऐसा क्यों किया, उसने जून और बाकी handmaid को क्यों पकड़ा और क्या जून फिर से बाहर निकलकर खुद को और बाकी की handmaid को Gilead से बाहर निकल पाएगी। तो अगर आपको ये जानना है तो बाकी के वीडियो देखते रहिएगा, जो कि मैं अपने नए चैनल पर डालने वाला हूँ। तो उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो अब मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में।
So that's what we want.
तो अब पकड़े जाने के बाद में जून के साथ में क्या होगा? क्या जून बाकी की handmaid की लोकेशन बता देगी और स्लो पॉइजन देने के बाद में उन कमांडर के साथ में क्या हुआ होगा? सेरेना की प्रेगनेंसी का फ्रेड को जब पता चलेगा तो उसका रिएक्शन क्या होगा? ये सारे क्वेश्चन आप सभी के दिमाग में आ रहे होंगे इन आने वाले आगे के एपिसोड में।
Warning, welcome to horrorland. अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना।
एपिसोड थ्री की शुरुआत होती है जून से, जिसके मुंह को एक मास्क से बंद किया गया था और एक गाड़ी से जून को एक सीक्रेट लोकेशन पर ले जाया जा रहा था। गाड़ी का डोर खुलते ही निक जून के पास में आता है और जून को बताता है कि एस्टर ठीक है और उसे एक सेफ हाउस भेज दिया गया है। जून अगर उन handmaid का लोकेशन नहीं बताएगी तो निक उसकी कोई भी मदद नहीं कर पाएगा और निक बस जून को किसी तरह जिंदा रखना चाहता था। लेकिन यहाँ पर जून निक को कुछ नहीं बताती है। तभी वहाँ पर एरिका आती है और जून को एक रूम में ले जाती है। दरअसल वो एक टॉर्चर प्लेस थी और वहाँ पर बहुत सी लड़कियों को टॉर्चर किया जा रहा था। एरिका यहाँ पर जून को बुरी तरीके से मारती है और एरिका के मुताबिक जून ने एक बार भी उन बच्चों और उनके पेरेंट के बारे में नहीं सोचा कि एक दूसरे से अलग होने के बाद में उन पर क्या बीतेगी। जून को फिर एक बेड पर लेटाकर उसके हाथ पर बांधते जाते हैं और फिर वहाँ की अथॉरिटीज का एक आदमी लेफ्टिनेंट आता है जो कि जून को उन handmaid के बारे में पूछता है, लेकिन जून उससे कुछ नहीं बताती है और तब वो लेफ्टिनेंट जून को मारता है और उसके मुंह पर एक कपड़ा रखकर उस पर बहुत टाइम तक पानी डालता रहता है ताकि जून को सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो और इस टॉर्चर से वो उन्हें सब कुछ बता दे। सीन कट होता है और अब तक canada की अथॉरिटीज से जॉन को भी ये खबर मिली जाती है, लेकिन वो अब तक जिंदा है और ये जानकर जॉन बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आ जाता है क्योंकि सभी को पता था कि Gilead में कैसे सज़ा दी जाती है। इस तरफ Gilead में जून के पास में एरिका आती है और एरिका जून को बताती है कि उन लोगों को गॉड ने किसी की लाइफ में बेबी लाने के लिए चुना था, लेकिन फिर भी उन लोगों ने बच्चों को उन पेरेंट्स से अलग करके ये पाप किया है। जून को उन handmaid की लोकेशन बता देना चाहिए और उन लोगों को घर भेज दिया जाएगा। जून तब एरिका को कहती है कि वो उन लोगों का घर नहीं है और वो बस उनके लिए एक नरक है। एरिका ने उन सभी को बोला कि अगर वो सब रूल फॉलो करेगी तो उनको अपने असली घर भेज दिया जाएगा, पर उन लोगों का हर बार रेप हुआ और उनको फिजिकली और सेक्सुअली अब्यूज किया गया था और इस हिसाब से तो एरिका ने भी उन handmaid का विश्वास तोड़ा था। जून की ये बात सुनकर एरिका बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होती है और वो लेफ्टिनेंट को अंदर बुलाती है। लेफ्टिनेंट अंदर आकर जून का एक नाखून उखाड़ने ही वाला था कि तभी जून एरिका को उन handmaid की गलत लोकेशन बता देती है और तब जून को उस टाइम के लिए छोड़ दिया जाता है। इस तरफ canada में जॉन और मुरे बातें कर रहे थे। जॉन को अब जून पर गुस्सा आ रहा था क्योंकि जून को Gilead से बाहर भागने का दो बार मौका मिला था, लेकिन फिर भी वो दूसरों की मदद करने के चक्कर में खुद वहां से नहीं निकल पाई। जून ने खुद ये Gilead में रहने का फैसला किया। उसको पता था कि वो वहां से कभी भी नहीं निकल पाएगी। जॉन और निकोल को जून शायद फिर कभी नहीं देख पाएगी और जून ने ये सब जानने के बाद भी Gilead से बाहर न जाने का फैसला किया। Gilead में जब उनको पता लगता है कि जून ने उनको गलत लोकेशन बताई है, तब एरिका के कहने पर दो गार्ड जून को लिफ्ट से छत पर ले जाते हैं और उस दिन बारिश भी हो रही थी। जून देखती है कि छत पर शायशा और क्लोरा को बांध कर रखा गया था और लेफ्टिनेंट जून को फिर से उन handmaid का लोकेशन बताने को कहता है। क्लोरा जून को उन handmaid की लोकेशन बताने के लिए मना करती है और तब लेफ्टिनेंट क्लोरा को छत से नीचे फेंक देता है। इसे देखकर शायशा और जून बहुत ही ज़्यादा डर गए थे। लेफ्टिनेंट फिर जून को शायशा के पास लाता है और कहता है कि अगर जून लोकेशन बता देगी तो वो शायशा की जान बचा सकती है, लेकिन जून उसे कुछ नहीं बताती है और तब लेफ्टिनेंट शायशा को भी छत से नीचे फेंक देता है और यहाँ पर शायशा और क्लोरा दोनों ही मारे जाते हैं और अब जून को इस बार एक रूम में एक बॉक्स के अंदर बंद करके रख दिया जाता है। दूसरी तरफ मिस्टर लॉरेंस और निक बातें कर रहे थे मिस्टर लॉरेंस को पता था कि जून बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है और वो इतनी आसानी से handmaid का लोकेशन नहीं बताने वाली है। जब तक कि जून की किसी कमजोरी को उसके सामने न लाया जाए, तब तक जून उनका लोकेशन नहीं बताने वाली थी। फिर कुछ समय के बाद बॉक्स को खोला जाता है और जून को बाहर निकाला जाता है। फिर उसे एक डिनर टेबल पर ले जाया जाता है जहाँ पर मिस्टर लॉरेंस बैठे थे, जो कि जून को खाना देते हैं। जून ने बहुत दिनों के बाद में कुछ खाना खाया था और यहाँ पर मिस्टर लॉरेंस की बातों से हमें पता चलता है कि जून ने जो स्लो पॉइजन डेजी को दिया था उससे छह कमांडर मारे जा चुके हैं और नौ की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब है और शायद अब डेजी और बाकी प्रोस्टिट्यूट की भी जान खतरे में है। जून यहाँ पर मिस्टर लॉरेंस को ऐसा दिखाती है कि जैसे कि उसे स्लो पॉइजन के बारे में कुछ नहीं पता हो और मिस्टर लॉरेंस जून को handmaid का लोकेशन बताने को कहते हैं, क्योंकि अब जून की बेटी एलिजाबेथ अथॉरिटीज के पास है, जो कि एलिजाबेथ के साथ में कुछ भी बुरा कर सकते हैं। जून यहाँ पर मिस्टर लॉरेंस की बातें नहीं मानती है। Gilead के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वहाँ के बच्चे थे, तो अथॉरिटीज बच्चों के साथ कुछ बुरा नहीं कर सकती थी। लेकिन मिस्टर लॉरेंस यहाँ पर जून की गलतफहमी दूर करने के लिए कहते हैं कि Gilead के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ बच्चे नहीं बल्कि Gilead की पावर है। और फिर भी जून उन handmaid का लोकेशन नहीं बता रही थी। तब गार्ड जून को एक दूसरे रूम में लेकर जाते हैं जहाँ पर एलिजाबेथ को रखा गया था। जून अपनी बेटी को देखकर खुश थी, लेकिन एलिजाबेथ जून को देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाती है, जैसे कि वो अपने असली माँ को नहीं पहचानती हो। एलिजाबेथ का ऐसा बिहेवियर देखकर जून को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है और वो हार मानकर अथॉरिटीज को उन handmaid की रियल लोकेशन बता देती है। लोकेशन बताने के कुछ ही टाइम के बाद में उन handmaid को आर्मी पकड़ लेती है। अब फिर सभी handmaid को पकड़ लिया गया था और वो सभी बिल्कुल ठीक थी। ये बात एरिका जून को बताती है। यहाँ पर जून की बेटी अब जून को नहीं पहचानती थी और वो जून से डरती थी। इस बात से जून बहुत ही ज़्यादा टूट चुकी थी। जून खुद ही एरिका से कहती है कि उसे मौत की सज़ा दे दी जाए, लेकिन यहाँ पर handmaid को नहीं मारा जाता है क्योंकि handmaid से Gilead का फ्यूचर बढ़ाने के लिए उनको बेबीज देती है, तो उनको वे लोग क्यों मारेंगे। अब जून और handmaid को कॉलोनीज में भेजा जाएगा और वहाँ पर उन पर स्ट्रिक्ट नजर रखी जाएगी। कॉलोनीज में handmaid फैक्ट्री में काम करेगी और जिन भी कमांडर और अमीर लोगों को बेबी चाहिए वे लोग handmaid के पास में खुद ही आएंगे और उनके साथ में इंटीमेट होंगे और बेबी होने के बाद में उनके बेबी को फैमिली को दे दिया जाएगा और अब उनको पहले की तरह कोई भी घर नहीं मिलेगा। अब फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि कॉलोनी में भेजने के लिए जून को नहलाया जा रहा था और यहाँ पर हम जून की बॉडी पर कई चोटों के निशानों को भी देखते हैं जो कि उसे टॉर्चर के टाइम पर दिए गए थे। फिर जून को handmaid का वही रेड यूनिफॉर्म पहनाया जाता है और फिर एक गाड़ी से जून को उतारकर एक दूसरी गाड़ी की तरफ ले जाया जाता है। रास्ते में जून को निक मिलता है जो कि जून को बताता है कि एलिजाबेथ बिल्कुल ठीक है और उसे मिस मैकेंजी के पास में भेज दिया गया है। एलिजाबेथ जो कि अब जून से डरती है और इस बात को लेकर जून बहुत ही ज़्यादा रोती है। तब निक जून को बताता है कि एलिजाबेथ उससे बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है और निक भी जून को बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है।
और ये सब उसने जून की जान को बचाने के लिए किया था। तभी वहाँ पर handmaid को ले जाने के लिए वही गाड़ी आती है और जाने से पहले जून निक को किस करती है और गाड़ी में बैठ जाती है। गाड़ी के अंदर सभी handmaid और एरिका थी और कुछ दूर जाने के बाद में गाड़ी कुछ देर के लिए रुकती है क्योंकि ट्रेन आगे से जाने वाली थी और गाड़ी का ड्राइवर जो कि एक आर्मी भी था वो बाथरूम करने के लिए गाड़ी से कुछ दूर के लिए चला जाता है। तब जून को यहाँ से भागने का एक मौका दिखाई देता है। वो बाकी handmaid को इशारा करती है और खुद एरिका को पकड़ लेती है। तब बाकी की handmaid डोर को खोलकर भागने लगती है और जून एरिका को गाड़ी में छोड़कर भाग जाती है। अब ट्रेन के आने से पहले उनको वो रास्ता क्रॉस करना था ताकि आर्मी उनको पकड़ नहीं पाए। फिर वे सभी अपनी आज़ादी से कुछ कदम ही दूर थे, लेकिन वो आर्मी उनको भागता हुआ देखकर उन पर गोली चलाने लगता है, जिससे कि तीन handmaid गोली लगने की वजह से मारी जाती है। ट्रेन के आने से पहले जून और हेना तो रेल लाइन को क्रॉस कर लेते हैं, लेकिन मोनी और एल्मा को ट्रेन रास्ते में ही कुचल देती है और हेना के अलावा बाकी की handmaid मारी जाती है। और फिर जून खुद को और हेना को संभाल कर वहां से आगे बढ़ती है। और इसी के साथ में एपिसोड तीन यहीं पर खत्म होता है। यहाँ से शुरू होता है handmaid's tale season four का एपिसोड फोर, जहाँ पर हम देखते हैं कि जून हेना को समझा रही थी कि उनकी बाकी की handmaid दोस्त मर चुकी है, लेकिन उन लोगों को खुद को बचाने के लिए फाइट करना होगा। फिर भागते भागते दोनों रात को शिकागो जाने वाली एक मालगाड़ी तक आ जाते हैं और गार्ड से बचते हुए जून और हेना उस मालगाड़ी के अंदर एक टैंक के अंदर घुस जाते हैं जिसमें दूध भरा हुआ था। उस टैंक में दूध को अच्छे से रखने के लिए अंदर एसी चलाकर रखा गया था। फिर जब गार्ड वहां पर चेक करने के लिए आता है तो उसके चेक करने से पहले ही दोनों उस मिल्क के नीचे छुप जाते हैं और गार्ड के जाने के बाद में दोनों निकल जाते हैं। वो मिल्क बहुत ही ज़्यादा ठंडा था और इतनी ठंड में दोनों की जान जा सकती थी। फिर किसी तरह जून एक पाइप होल से सारे मिल्क को बाहर निकाल देती है। यहाँ पर canada में मोरिया नीना को बताती है कि उसने उसके सिस्टर और नेफ्यू के बारे में पता किया था, लेकिन canada की फाइल में उनका कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी वो नीना की सिस्टर और नेफ्यू के बारे में पता करती रहेगी। नीना भी मोरिया को इसके लिए थैंक यू कहती है और यहाँ पर मोरिया से नीना को पता चलता है कि सेरेना उसे मिलना चाहती है। नीना को समझ नहीं आ रहा था कि सेरेना उसे क्यों मिलना चाहती है, लेकिन फिर भी नीना उससे मिलने के लिए जाती है। सेरेना नीना से मिलकर बहुत ही ज़्यादा खुश थी और सेरेना नीना को उसकी प्रेगनेंसी के अल्ट्रासाउंड की फोटो दिखाती है और नीना को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है। दोनों को इस बात का यकीन नहीं हो रहा था। सेरेना समझती थी कि Gilead और फ्रेड से अलग होने के बाद ही गॉड ने उसे माँ बनने का चांस दिया है ताकि उसके बच्चे का फ्यूचर अच्छा हो। और नीना यहाँ पर सेरेना के लिए बहुत ही ज़्यादा खुश थी। दूसरी तरफ जून हेना को इतनी ठंड में सोने से मना करती है, नहीं तो हेना की जान को खतरा हो सकता था। और दोनों किसी तरह उस ठंड को सहन कर रहे थे। यहाँ पर जून और हेना के बीच में झगड़ा होने लगता है। जून यहाँ पर किसी मेडे को ढूंढ रही थी जो कि उसकी मदद कर सकता था, पर उस तक पहुंचने के लिए जून का कोई प्लान नहीं था।
और अब तक सभी हैंडमेड्स जून के प्लान पर ही विश्वास कर रहे थे और उनको फॉलो करते हुए सभी handmaid की जान चली गई थी। वे लोग अगर चाहते तो कमांडर कीस के घर से भाग सकते थे, पर उन्होंने जून का वेट किया और जून अगर उनका लोकेशन नहीं बताती तो आज वे सभी जिंदा होते हैं। जून यहाँ पर हेना को कहती है कि अगर उसके सामने एलिजाबेथ को नहीं ला जाता तो कभी भी उनका लोकेशन नहीं बताती। और गुस्से में जून हेना को ये तक कह देती है कि बहुत पहले ही मुझे तुमको छोड़ देना चाहिए था, जिसे सुनकर हेना को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। अब फिर हमें नए लोग के पहले हेना के पास को दिखाया जाता है, जहाँ पर हेना एक कैब ड्राइवर थी और वो प्रेग्नेंट थी। हेना की फाइनेंशियल हालत ठीक नहीं थी और इस टाइम पर वो एक बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकती थी, इसलिए हेना एक क्लिनिक में अबॉर्शन के लिए जाती है। पर वहाँ पर डॉक्टर यही बताने की कोशिश कर रही थी कि उसे अबॉर्शन नहीं करवाना चाहिए। अबॉर्शन के टाइम पर बेबी के टुकड़े करके उसको निकाला जाता है और अगर बेबी की बॉडी का एक भी पार्ट हेना के अंदर रह गया तो इन्फेक्शन से वो भी मारी जा सकती है। इस तरह बेबी को मारना सही नहीं होता है और वो एक पाप होता है। डॉक्टर यहाँ पर हेना को अबॉर्शन करने से मना कर देती है और उन्होंने हेना को इसलिए बुलाया था ताकि वो हेना को एक बेबी की इम्पोर्टेंस समझा पाए। और इन सब चीज़ों को सुनकर हेना वहाँ से चली जाती है। फिर प्रेजेंट टाइम में मार्क नीना से मिलने के लिए आता है और उसे कहता है कि उसे सेरेना के केस में अथॉरिटीज़ के कुछ सवालों का जवाब देना होगा। अथॉरिटीज़ यहाँ पर ये जानना चाहते थे कि क्या सेरेना ने कभी handmaid के ऊपर एब्यूज़ किया है और क्या फ्रेड ने भी सेरेना के ऊपर एब्यूज़ किया था। सेरेना यहाँ पर नीना को अपनी साइड रखना चाहती थी और अब नीना फिर से फ्रेड से मिलने के लिए जाती है और फ्रेड यहाँ पर नीना से कहता है कि अपनी एक फैमिली मेंबर से मिलकर उसे अच्छा लगा, पर नीना फ्रेड को याद दिलाती है कि वे लोग फैमिली नहीं है। नीना फ्रेड को सेरेना की प्रेगनेंसी के अल्ट्रासाउंड की फोटो देकर ये कहती है कि फ्रेड अब अपनी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ले और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अब नीना की नहीं है। फ्रेड यहाँ पर सेरेना की प्रेगनेंसी की बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड था। अब इस तरफ जून और हेना को मालगाड़ी के बाहर से गोली चलने की आवाज़ सुनाई देती है और हेना की मदद से जून उस टंकी से बाहर निकलती है। फिर वो हेना को भी बाहर निकलती है। बाहर जून देखती है कि गार्ड को कुछ लोगों ने मार दिया था और वो मालगाड़ी में रखे हुए खाने के सामान को चुरा रहे थे। फिर उन्हीं लोगों में से एक तरीसा नाम की लड़की जून पर गन पॉइंट करती है और जून तरीसा को रिक्वेस्ट करती है कि वे लोग उनको न मारे, उनके पास में कोई भी हथियार नहीं है। जून और हेना फिर ट्रेन से उतरते हैं और वहाँ पर उन दोनों की तलाशी ली जाती है। तभी वहाँ पर स्टीवन नाम का एक आदमी आता है और वे लोग अपने साथ में किसी भी handmaid को नहीं ले जाना चाहते थे क्योंकि handmaid को ढूंढकर कोई भी उनके सेफ प्लेस का पता लगा सकता है। जून फिर उनको ये यकीन दिलाती है कि वो उनके बहुत ही काम आ सकती है और बिना किसी को पता लगे वो यहाँ तक पहुंची है। और तब स्टीवन उन दोनों को अपने साथ में ले जाने के लिए मान जाता है। रास्ते में हम देखते हैं कि Gilead का ये हिस्सा एक वॉर जोन था और वहीं की एक अबेंडन फैक्ट्री में स्टीवन, तरीसा और उनके जैसे कई लोग छुपे हुए थे।
फैक्ट्री के अंदर जाने के बाद में जून हैना के लिए खाना मांगती है, क्योंकि खाना नहीं मिलने के कारण हैना बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी। स्टीवन उनको खाना नहीं देना चाहता था, क्योंकि खाना वे लोग Gilead की आर्मी से लड़कर खुद के लिए लाते थे। जून तब स्टीवन को कहती है कि उन लोगों ने बहुत फाइट की है और वे लोग ये सोच भी नहीं सकते हैं कि वे उनके कितने काम आ सकते हैं। तब स्टीवन उन दोनों को खाना और कपड़े देने के लिए राजी हो जाता है, लेकिन खाने के लिए जून और हैना में से किसी एक को स्टीवन के साथ में इंटीमेट होना होगा। स्टीवन के मुताबिक handmaid का तो काम ही यही था और तब जून हैना को तेरेसा के साथ में भेजकर खुद स्टीवन के पास में रुक जाती है, लेकिन स्टीवन जून को इंटीमेट होने के लिए फोर्स नहीं करता है और वो जून को जाने के लिए कह देता है। जून फिर स्टीवन से किसी मेडे के बारे में पूछती है, लेकिन स्टीवन किसी भी मेडे को नहीं जानता था और तब जून उस रूम से बाहर चली जाती है। जून के बाहर आते ही हैना जून को खाना और कपड़े देती है और जून हैना से यहाँ से जाने की बात करती है, क्योंकि जिस मेडे को जून ढूंढ रही थी वो यहाँ पर नहीं था। अब कहानी फिर से पास्ट की तरफ आती है, जहाँ पर हैना अपने बेटे कैलव के साथ में बहुत ही ज़्यादा खुश थी और अगले दिन हैना अबॉर्शन के लिए एक क्लिनिक पर जाती है और इस बार डॉक्टर अबॉर्शन के लिए मान जाती है। अब प्रेजेंट टाइम में जून हैना से सॉरी कहती है, क्योंकि गुस्से में जून ने हैना को बहुत बुरा भला कह दिया था और हैना भी जून के सॉरी को एक्सेप्ट कर लेती है। और इसी के साथ में यहाँ पर एपिसोड थ्री और एपिसोड फोर खत्म हो जाते हैं। दोस्तों, इन दोनों एपिसोड में हमने देखा कि जून किसी भी टॉर्चर से अथॉरिटीज के सामने नहीं झुकती है और अपने दोस्तों की लोकेशन नहीं बताती है, लेकिन जब उसकी बेटी को उसके सामने लाया जाता है तब जून हार मानकर handmaid के लोकेशन को बता देती है, क्योंकि एक माँ सिर्फ अपने बच्चों के लिए कमज़ोर होती है। फ्रेड को भी यहाँ पर पता चलता है कि वो फादर बनने वाला है और अब देखना यह होगा कि फ्रेड अपनी फैमिली के लिए क्या कर सकता है। यहाँ पर हम हैना के पास्ट को भी देख पाते हैं, जहाँ पर बच्चों के बर्थ रेट में कम होता देखकर हैना जैसी औरतों को अबॉर्शन करवाने के लिए रोका जा रहा था। और यहाँ पर हम इस सीरीज में अब कुछ कैरेक्टर को फिर से नहीं देख पाएंगे, जैसे कि एल्मा, मोनी, शाशा, क्लोरा और कई सारे हैंडमेड्स जो कि आज़ादी के इतने करीब होकर भी अथॉरिटीज़ के हाथों मारी गई। तो दोस्तों, handmaid की लाइफ आगे कैसी होगी ये तो आपको आगे आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। और जून Gilead से सबको बाहर निकालने के लिए क्या करने वाली है ये जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि आने वाले वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो अब मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में।